सुप्रभात बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ तेरह का चौथा भाग। पाठ का नाम है हुदहुद। जैसा कि आपको पिछले अध्याय में बताया गया, पिछले वीडियो में बताया गया था कि हुदहुद का शरीर रंग बिरंगा और चटकीले रंग का होता है। पंख उसके काले काले होते हैं, जिस पर मोटी सफ़ेद धारियाँ बनी होती हैं। गर्दन का अगला हिस्सा बादामी रंग का होता है। चो उसकी हुदहुद की चोटी भी बादामी रंग की होती है, मगर उस चोटी के जो सिरे होते हैं काले और सफ़ेद रंग के होते हैं। पूंछ का भीतरी हिस्सा सफ़ेद और बाहरी हिस्सा काले रंग का होता है। हुदहुद की चोंच पतली, लंबी और तीखी होती है। इसी चोंच की सहायता से वो जमीन के पीछे छिपे हुए, अंदर छिपे हुए कीड़े मकोड़ों को ढूंढ कर खाता है और उसकी चोंच नाखून काटने वाली नरहनी जैसी बहुत तेज होती है। कहीं कहीं इसको हजामिन चिड़िया के नाम से भी पुकारते हैं। अब इस भाग में हम और कुछ जानेंगे, अन्य कुछ जानकारी लेंगे हुदहुद के विषय में। तुमने इसे अपने घर के आसपास अपनी तीखी चोंच से जमीन खोदते हुए अवश्य देखा होगा। बोलते समय यह तीन बार हुप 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 सा कुछ कहता है, इसलिए इसे अंग्रेजी में हुप ऊ कहा जाता है। हिंदी में इसे हुदहुद कहते हैं। दूब में कीड़ा ढूंढने के कारण हमारे देश में कहीं-कहीं इसे पदुबिया भी कहते हैं और सुंदर कलगी की वजह से कुछ देश में लोग इसे शाह सुलेमान कहकर पुकारते हैं। मादा हुदहुद तीन से दस तक अंडे देती है। जब तक बच्चे अंडे से बाहर नहीं निकल जाते वह अंडों पर बैठी रहती है, हटती नहीं। नर वहीं भोजन लाकर उसे खिला जाता है, पर दोनों में से कोई भी घोंसले की सफाई नहीं करता।
संसार के विख्यात पक्षियों में से एक है यह हुदहुद। यह अपनी सुंदरता के लिए तो मशहूर है, पर इसे पालतू नहीं बनाया जा सकता और ना ही इसकी बोली में मिठास है। तो बच्चों, ये थी हुदहुद के विषय में जानकारी। एक बार फिर से इस पृष्ठ को पढ़ते हैं। तुमने इसे अपने घर के आसपास अपनी तीखी चोंच से जमीन खोदते हुए अवश्य देखा होगा। बोलते समय ये तीन बार हुप हुप सा कुछ कहता है, इसीलिए इसे अंग्रेजी में हुप ऊ कहा जाता है। हिंदी में इसे हुदहुद कहते हैं। दूब में कीड़ा ढूंढने के कारण हमारे देश में कहीं कहीं इसे पदुबिया भी कहते हैं और सुंदर कलगी की वजह से कुछ देश में लोग इसे शाह सुलेमान कहकर पुकारते हैं। मादा हुदहुद तीन से दस तक अंडे देती है। जब तक बच्चे अंडे से बाहर नहीं निकल जाते वह अंडों पर बैठी रहती है, हटती नहीं। नर वहीं भोजन लाकर उसे खिला जाता है, पर दोनों में से कोई भी घोंसले की सफाई नहीं करता। संसार के विख्यात पक्षियों में से एक है यह हुदहुद। यह अपनी सुंदरता के लिए तो मशहूर है, पर इसे पालतू नहीं बनाया जा सकता और ना ही इसकी बोली में मिठास है। अब इसका भावार्थ देखते हैं। बच्चों, आपने घर के आसपास इस पक्षी को तीखी अपने नुकीले चोंच से जमीन खोदते हुए जरूर देखा होगा। जब ये बोलता है ये पक्षी तो तीन बार हुप हुप जैसा कुछ कहता है, इसीलिए इसे अंग्रेजी में हुप हुप भी कहा जाता है। हिंदी में इस पक्षी को हुदहुद कहते हैं। दूब में, दूब मतलब घास जैसा एक घास का एक प्रकार है दूब। दूब में कीड़ा ढूंढने के कारण हमारे देश में लोग इसको पदुबिया भी कहते हैं। और इसकी सुंदर जो कलगी होती है मुकुट जैसी, उसके वजह से लोग इसे शाह सुलेमान भी कहकर पुकारते हैं। और जो फीमेल हुदहुद होती है, मादा हुदहुद, वो एक बार में तीन से दस अंडे तक देती है।
जब तक बच्चे अंडे से बाहर नहीं आ जाते, वो अंडों को सेती रहती है, उस पर बैठी रहती है, हटती नहीं है। और जो नर हुदहुद होता है, वो उसको वहीं पे खाना ले आकर खिला देता है। लेकिन दोनों में से कोई भी घोंसले की सफ़ाई नहीं करते हैं। और संसार के प्रसिद्ध पक्षियों में से यह एक है। हुदहुद जो है संसार के प्रसिद्ध पक्षियों में है। हुदहुद अपनी सुंदरता के लिए तो प्रसिद्ध है ही, पर इसको पालतू नहीं बनाया जा सकता, इसको पाला नहीं जा सकता और ना ही इसकी बोली में मिठास है। तोता जैसे बोलता है या कोयल जैसे बोलती है, उसके बोली में मिठास होता है, उस तरह हुदहुद के बोली में मिठास नहीं होता है, इसलिए लोग उसको पालना भी नहीं पसंद करते हैं। तो धन्यवाद बच्चों, आज यहाँ ये कहानी पूरी हुई। धन्यवाद।